Good morning modern stars. How are you all? I hope you all are good and enjoying your classes. Okay student, let's start our chapter, chapter number 1, numbers up to 999. Okay student, take out your maths book and open page number 13. Okay, counting on the number line. Okay बेटा, यहाँ पर आपको नंबर लाइन जो दिया है उसके अकॉर्डिंग COUNTING करना है। First is 310, after 310, 311, 312, 313, like this. ऐसे आपको ये पूरे बॉक्स कंप्लीट करने हैं 320 तक। Okay, next is 750. After 750, 751, 752, 753, 754, like this. ऐसे आपको इसे भी कंप्लीट करना है लास्ट बॉक्स तक। Next is 695. After 695, 696, 697, 698, 699 and 700. Okay, 701, 702, 703, 704, 705. Next 982. After 982, 983, 984, like this. Next is 507. Okay, after 507, 508, 509, 510, 511, इसे पूरा आपको कंप्लीट करना है 517 तक। ओके स्टूडेंट, आई होप आपको समझ में आ गया होगा कि ये बॉक्स आपको कैसे फिल करना है। ओके, और बेटा इसे आपको बुक में ही कंप्लीट करना है, कॉपी का यूज नहीं करेंगे। Okay okay student, come to the page number 14। Page number 14 पर बेटा हमको क्या करना है, यहाँ पर देखिए ये दिया है नंबर नेम्स। ओके, यहाँ पर ये बॉक्स बने हैं, नंबर दिए हैं, आपको इसको नंबर नेम्स में लिखना है। ओके, तो नंबर नेम्स लिखने से पहले बेटा आपको ये समझना ज़रूरी है कि आप इसे लिखोगे कैसे। इसके लिए आपने प्रीवियस वीडियो में प्लेस वैल्यू पढ़ा हुआ था। ओके, प्लेस वैल्यू हम कैसे डिसाइड करते हैं, सबसे पहले हम वंस की वैल्यू लिखते हैं, फिर टेंस की वैल्यू लिखते हैं, उसके बाद हम हंड्रेड की वैल्यू लिखते हैं। ओके, वंस मीन्स इकाई की संख्या, टेंस मीन्स दहाई की संख्या और हंड्रेड मीन्स सैकड़ा की संख्या। ओके, जैसे कोई नंबर्स लिखा होता है तो उसे हम कैसे लिखते हैं। यहाँ पर देखिए बेटा क्या लिखा है, 784। तो इसे हम नंबर नेम्स में कैसे लिखेंगे। सबसे पहले यहाँ पर देखिए क्या है, इकाई के स्थान पर 4 है। ओके, और टेंस मीन्स दहाई के स्थान पर 8 है और हंड्रेड के प्लेस पे क्या है, 7 है। ओके, तो इसे हम लिखना लेफ्ट साइड से स्टार्ट करते हैं। ओके, सबसे पहले हम हंड्रेड के प्लेस पर जो वैल्यू है वो संख्या लिखना स्टार्ट करेंगे। तो हंड्रेड के प्लेस पे बेटा देखिए यहाँ सेवन है ना, तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पर, सेवन हंड्रेड, सेवन हंड्रेड।
ओके, ऐसे इसे हम लिखेंगे। ओके, सेवन हंड्रेड हमारा कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पर टेंस और वंस की वैल्यू दी है, तो टेंस और वंस की वैल्यू को हम साथ में लिखते हैं। ओके, तो यहाँ पर ये क्या लिखा हुआ है, यहाँ पर लिखा हुआ है ये एट्टी फोर। तो आप क्या लिखोगे उसके आगे, एट्टी फोर। ओके ओके बेटा, तो इसे हम ऐसे ही लिखते हैं। Next is six four three. Okay, ones के प्लेस पे कौन सी संख्या है, थ्री है। टेंस के प्लेस पे कौन सी संख्या है, फोर। और हंड्रेड के प्लेस पे कौन सी संख्या है, सिक्स। लिखना हम इधर से स्टार्ट करेंगे। ओके, तो सबसे पहले हम सिक्स को लेंगे। सिक्स किस प्लेस पर है बेटा, हंड्रेड के प्लेस पर है, तो आप क्या लिखोगे, six hundred. Okay, after that ये क्या लिखा है, फोर और थ्री। मैंने अभी आपको बताया था कि हम टेंस और वंस की वैल्यू को साथ में लिखते हैं, तो ये बेटा क्या लिखा है, ये फोर्टी थ्री लिखा है। तो आप क्या लिखोगे यहाँ पर, forty three. Okay, I hope आपको बेटा ये समझ में आ गया होगा कि हम नंबर नेम्स कैसे लिखते हैं, किस सीक्वेंस में लिखते हैं। Okay, come to the page. Okay, एक देखिए बेटा यहाँ पर आपको करके दिखाया गया है कि ये कैसे इसे आप किया गया है। ओके, यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, four hundred thirty six. Box में नंबर नेम्स लिखा है। सबसे पहले इन्होंने हंड्रेड की वैल्यू ली है, हंड्रेड के प्लेस पे आपकी फोर है, तो यहाँ पर क्या लिखा है, फोर हंड्रेड। उसके बाद टेंस और वंस की वैल्यू को साथ में लिखा गया है थर्टी सिक्स। ओके, आपको बेटा सेकंड कॉलम में भी ऐसे ही कंप्लीट करना है। ओके, सेकंड कॉलम में देखिए क्या लिखा है, seven hundred thirty two. Okay, तो हंड्रेड के प्लेस पे हमारी कौन सी वैल्यू है, सेवन की वैल्यू है, तो आप सबसे पहले क्या लिखोगे, सेवन हंड्रेड। और टेंस और वंस को मिला के लिखेंगे, टेंस और वंस की वैल्यू क्या हो गई है, थर्टी टू। आफ्टर दैट आप क्या लिखोगे, थर्टी टू लिखोगे। Okay, next is three hundred sixty nine. Same आपको ऐसे करना है। सबसे पहले आप क्या लिखते हैं, वंस की वैल्यू लिखेंगे। वंस की वैल्यू आपकी क्या है, नाइन है, और टेंस की वैल्यू सिक्स है, और थ्री थ्री हंड्रेड के प्लेस पे होगा। ओके, अब इसे हमें नंबर नेम्स में लिखना है, तो स्टार्ट कर देते हैं। थ्री किस प्लेस पर है, हंड्रेड के प्लेस पे है, तो क्या लिखेंगे हम, three hundred. After that tens और वंस की वैल्यू को हम मिला के लिखेंगे, तो क्या हो जाएगा ये, sixty nine. Okay student, I hope आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा होगा। ओके ओके।